हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं बकरे का खून, जिसे नल्ला भी कहा जाता है। आप देख सकते हो वीडियो में ये कैसे कलेजी की तरह दिख रहा है और इसे बनाना भी बहुत ही आसान है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं। हमने यहाँ पे बकरे का खून लिया है। अब फ्लेम पे एक बर्तन रख देंगे और इस बर्तन में हमें थोड़ा सा पानी डाल देना है। अब इस पानी में हम एक टेबलस्पून नमक भी डाल देंगे। जब पानी में उबाल आ जाएगा इसमें हमें नल्ला छोड़ देना है। अब इसे हम हाई फ्लेम पे दस मिनट तक उबाल लेंगे। दस मिनट हो चुके हैं। अब इसे हम पानी से निकाल लेंगे और अच्छे से धो लेंगे। इसे हमने अच्छे से धो लिया है। अब इसे हम छोटे छोटे पीसेस में कट कर लेंगे। आप देख सकते हो हमने इसे अच्छे से क्यूब शेप में कट कर लिया है। एक प्लेट में हमने यहाँ पे दो कटे हुए प्याज, थोड़ा सा कड़ी पत्ता, पांच हरी मिर्च, तीन से चार कुटे हुए लहसुन के दाने और थोड़ा सा धनिया ले लिया है। अब फ्लेम पे हमने कढ़ाई रख दिया है। अब इस कढ़ाई में हम एक बड़ा चम्मच तेल डाल देंगे। जब तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा इसमें हम एक टीस्पून जीरा, एक टीस्पून राई, कूटा हुआ लहसुन, हरी मिर्च, कड़ी पत्ता और प्याज डाल के फ्राई कर लेना है। अब इसमें हमें स्वाद के अनुसार नमक, एक टीस्पून लाल मिर्च का पाउडर और आधा टीस्पून हल्दी का पाउडर डालकर इसे हमें करीब दो मिनट के लिए फ्राई कर लेना है। दो मिनट हो चुके हैं। अब इसमें हम उबला हुआ नल्ला डाल देंगे और इसे अच्छे से मसालों के साथ मिक्स कर लेंगे। अब ऊपर से हमें धनिया डाल देना है और इसे ढककर लो फ्लेम पे पाँच मिनट के लिए पकने देना है। पाँच मिनट हो चुके हैं। आप देख सकते हो नल्ला हमारा बनकर तैयार है। आप इसे उबले हुए चने के साथ मज़े लेके खा सकते हो। बहुत ही सिंपल रेसिपी है फ्रेंड्स, ज़रूर ट्राई कीजिएगा इसे। I hope कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you friends, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।